आज हम बनाएंगे बिना तेल और घी के जलने वाले दिया, वो भी सिर्फ एक सेफ्टी पिन की मदद से। और इस तरीके के जो डेकोरेटिव दियाज होते हैं ना, वो भी आप बना सकते हैं सिर्फ और सिर्फ पानी की मदद से। तो यहाँ पर आपको दिया दिखा रही हूँ जिसमें हमने एक बूंद भी तेल और घी का इस्तेमाल नहीं किया है, ये सिर्फ पानी पे जल रहा है। और ये दिया हमने कैसे बनाया है ये सब आगे आपको वीडियो में पता चलेगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं दिए, तो ये नए दिए हैं। तो सबसे पहले तो आपको दिया से जुड़ा एक टिप देना चाहूँगी, क्योंकि अभी दिवाली आ रही है और ये टिप आपको ज़रूर बहुत काम आएगी। जब भी हम नया दिया में तेल या घी डालते हैं ना, तो ये बहुत ज़्यादा सोखती है, इसलिए जब भी आप इसको यूज़ करने वाले हो, जलाने वाले हो ना, इसमें तेल घी डालने वाले हो, तो उससे आधा घंटा पहले आप इस तरीके से पानी में इसको रख दीजिए। उसके बाद जब आप इसमें तेल घी डालिएगा ना, तो ये बहुत कम ऑयल को अपने अंदर सोखेगा। तो ये टिप को आप ज़रूर यूज़ करिएगा, आपके बहुत सारे तेल की बचत भी होगी, जिससे पैसों की भी ज़रूर बचत होगी। तो चलिए देखते हैं पानी से दिए हम कैसे बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने तीन दिए लिए हैं और इसको पानी से अच्छे से ऊपर तक फिल कर लिया है। साथ में लिया है एक सेफ्टी पिन, क्योंकि दिए को जलाने के लिए हम एक सेफ्टी पिन का भी यूज़ करेंगे। और यहाँ पर लिया है मैंने एक चॉपिंग बोर्ड और एक अगरबत्ती की डंटी, जिसका मैंने मसाला निकाल लिया हुआ है। और हमें लेना है यहाँ पे रुई। तो बाती कैसे बनाना है ये भी मैंने आपसे पिछला वीडियो जो है वो शेयर किया है, अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके उसको ज़रूर देखिएगा। लेकिन मैं यहाँ पे फिर से शेयर कर रही हूँ कि कैसे हम अगरबत्ती की डंटी का इस्तेमाल करके बहुत ही आसानी से कुछ ही देर में बहुत सारे जो है बाती बनाकर तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से आपको क्या करना है कि कॉटन में से जितनी छोटी बड़ी आपको बाती बनानी है ना, उस हिसाब से इस तरीके से कॉटन निकाल लीजिए। उसके बाद बोर्ड पर इस तरीके से फैलाकर और ये जो अगरबत्ती के अंदर की डंटी है ना, ये रख कर इस तरीके से आप अपनी हथेली से उसको ऊपर की तरफ रोल कर दीजिएगा। तो ये जो है बहुत ही अच्छे से बाती बन जाती है। और इस तरीके से आप छोटी बड़ी जैसी आप बाती चाहे वो बना सकते हैं कुछ ही देर में। यहाँ पर जो है मैं तीन दिया बना रही हूँ, तो इस तरीके से तीन बाती जो है वो मैंने यहाँ पर बनाकर तैयार कर ली है। साथ ही में दोस्तों, आप मेरा वीडियो किस गांव से या शहर से देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं जान सकूँ मेरे वीडियो को कहाँ तक देखा जा रहा है। तो यहाँ पर हम तीन तरीके के दिए बनाएंगे। तो यहाँ पर हमने दो है जो दीपक लिया है और इस तरीके का एक कांच का ग्लास ले लिया है। और कांच के ग्लास की जगह आप बाउल भी ले सकते हैं, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है जब ये हम बनाते हैं ना, तो जब ये जलता है, जब इसको अच्छे से हम डेकोरेट कर लेते हैं। और कांच के गिलास में और भी कई सारे मैंने वीडियोज़ पहले भी बनाए हुए हैं, तो यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर कर दूँगी, आप उसको ज़रूर जाके देखिएगा। बहुत ही आसानी से आप जो है बहुत सुंदर सुंदर जो है दिए आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो है कांच के बाउल या ग्लास का यूज़ करके भी बहुत ही सुंदर सुंदर दिए बना सकते हैं। तो यहाँ पर चलिए आगे देखते हैं। तो साथ में लेना है हमें यहाँ पर एक यूज़ एंड थ्रू वाला ये ग्ला जो होता है ना ग्लास, वो लेना है और इसको इस तरीके से कट कर लेना है। तो ये मेरा जो ग्लास है वो ख़राब है, तो मैं इसी का यूज़ कर रही हूँ। इसकी जगह आप बॉटल का भी यूज़ कर सकते हैं।
और इस तरीके से इसको हमें कट कर लेना है। तो ऊपर वाला जो हिस्सा है वो थोड़ा सा थिक है तो वो वाला हिस्सा मैं ले रही हूँ। तो आप चाहे तो इसको गोलाई में भी कट कर सकते हैं और चाहे तो इसको इस तरीके से रेक्टेंगल स्क्वायर में भी कट कर सकते हैं। तो यहाँ पर जैसे है मैंने इसको कट कर लिया। अब हमें क्या करना है कि इसमें एक होल करना है बीचों बीच। तो यहाँ पर मैं कैंची से कर रही हूँ। अगर आपका कोई आप बॉटल यूज़ कर रहे हैं तो अगर उसमें होल नहीं हो रहा तो आप कोई भी चीज़ आप उसको गर्म करके और फिर होल करिएगा तो बहुत ही आसानी से होल हो जाएगा। और इस होल को हमें ज़्यादा नहीं करना है, मिला कर करिएगा, जितनी बड़ी आपकी मतलब मोटी बाती है ना उस हिसाब से आप इसको करिएगा। उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो हमने इसमें होल किया है ना इसमें ये बाती जो है इस तरीके से इंसर्ट कर लेना है। अच्छा, ये जो पानी पे जलने वाले जो दीपक होते हैं ना इसमें जो ये हम बाती लगाते हैं तो ज़्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो मैंने बाती बनाई थी थोड़ी सी मुझे बड़ी लग रही थी, तो इस तरीके से हर बाती को मैंने थोड़ा थोड़ा इसको छोटा कर लिया है। तो पानी वाले अगर आप दीपक बनाते हैं तो उसमें जो आप बाती का यूज़ करिएगा तो थोड़ा सा छोटा छोटा यूज़ करिएगा। तो यहाँ पर जो है मैंने इस तरीके से इसमें बाती लगा ली है। अब हमें क्या करना है कि एक मैं यहाँ पर और बाती ले रही हूँ और उसको इस तरीके से गोल घुमा ले रही हूँ और इसको हम यूज़ करेंगे सेफ्टी पिन में। तो सेफ्टी पिन को हमें क्या करना है, इस तरीके से खोल लेना है और ये बीचों बीच जो होल होता है ना इसमें हमें इस तरीके से इंसर्ट कर लेना है। अब यहाँ पर हमें ना तेल का यूज़ करना है ना हमें घी का यूज़ करना है। तो हम इसको कैसे जलाएंगे, तो उसके लिए हम यूज़ करेंगे यहाँ पर मोमबत्ती का। तो मोमबत्ती का आप एक छोटा सा टुकड़ा इस तरीके से ले लीजिए और इसको गैस पर इस तरीके से रखकर मेल्ट कर लीजिए। तो ये बहुत ही जल्दी तुरंत ही मेल्ट हो जाता है। तो उसके बाद हमें क्या करना है, ये जो हमने बाती का यूज़ किया है ना, जो ग्लास के कटिंग में हमने इस, इस तरीके से लगाया है, उसमें हमें इसकी एक कोटिंग कर लेनी है। मतलब इस तरीके से डिप करके आप इस पर जो वैक्स है वो अच्छे से कोट कर लीजिए और इस तरीके से हर बाती पे हमें कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, थोड़ी देर के लिए इसको ड्राई होने के लिए छोड़ देना है। तुरंत ही ये ड्राई हो जाता है, ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो जो ये वैक्स है थोड़ा मेल्ट है, गर्म है, तो थोड़ा सा सावधानी से करिएगा। तो इस तरीके से डिप कर करके हमें हर बाती को अच्छे से उसमें भिगो लेना है। और ये जो दीपक होता है ना बहुत देर तक जलता है, ऐसा नहीं है कि नहीं जलता है। तो इस तरीके से आप ज़रूर बना कर देखिएगा इस दिवाली, कुछ अलग हट के आपके दीपक जो होंगे वो बनेंगे और ये बहुत ही प्यारा भी लगता है। और दोस्तों अगर पानी से बने हुए ये सारे दीपक आपको अच्छे लगते हैं तो प्लीज़ इसे वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में, ताकि वो भी इस तरीके के दीपक इस दिवाली ज़रूर बनाकर रेडी करें। तो यहाँ पर जो है हमने बाती में वैक्स की कोटिंग कर ली है। अब हमें क्या करना है, ये जो हमने कांच का ग्लास लिया है ना इसको थोड़ा सा डेकोरेट करना है। तो अगर आपके पास फ्लावर्स हैं या फिर डेकोरेट करने के लिए कोई और आइटम है तो आप वो यूज़ कर लीजिए। तो यहाँ पर मेरे पास कलरफुल स्टोन्स थे तो उसका यूज़ कर रही हूँ। तो ये देखने में काफ़ी ज़्यादा सुंदर लगते हैं, थोड़े से ज़्यादा कलरफुल थे, ब्राइट कलर थे, तो ये बहुत ज़्यादा प्यारा लग रहा था। और अगर आप बाउल उल का यूज़ करते हैं ना, बाउल में बनाते हैं, तो आप उसमें कुछ फ्लावर्स ऐड कर लीजिए तो वो भी बहुत ज़्यादा प्यारा लगता है। उसके बाद हमें क्या करना है कि जो हमने ये प्लास्टिक में बाती को लगाया ना, कुछ इस तरीके से दीपक में हमें रख लेना है और जो हमने सेफ्टी पिन में जो बाती लगाई थी ना उसको भी हमें इस तरीके से डाल लेना है।
और यहाँ पर हमारे जो ये तीनों जो दीपक हैं वो बनकर तैयार हो गए हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें हमने ना एक बूंद इसमें ऑयल का यूज़ किया है, ना घी का यूज़ किया है, ये सिर्फ पानी पे जल रहे हैं। तो चलिए इसको आपको जला के दिखाती हूँ। बहुत ही अच्छे से इसमें जो है आग पकड़ता भी है और काफ़ी देर तक ये जलता भी है। आप इसकी फ्लेम से समझ सकते हैं कि कोई कम इसकी लौ नहीं है, बहुत अच्छी लौ है। और इस तरीके से आप बिना तेल और घी का इस्तेमाल किए हुए सिर्फ पानी की मदद से इस तरीके से बहुत सुंदर सुंदर जो है वो दीपक बना सकते हैं। और इस आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने एक बूंद भी तेल नहीं लिया है, सिर्फ पानी है। आपको पूरा नज़दीक से दिखा रही हूँ कि हमने इसमें बिल्कुल भी एक बूंद तेल नहीं डाला है, वरना अगर तेल रहता तो ये ऊपर फ्लोट करता, लेकिन इसमें बिल्कुल भी तेल नहीं है। और ये जो कांच का ग्लास है वो भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। और अगर आप चाहे तो इसमें थोड़ा सा कलर ऐड कर सकते हैं, जिसकी वजह से जो पानी रहेगा ना वो थोड़ा सा कलरफुल दिखेगा, तो वो भी बहुत ज़्यादा खूबसूरत लगता है। तो इस तरीके से ज़रूर बनाकर रेडी करिएगा इस दिवाली। आई होप आज का वीडियो आपको ज़रूर हेल्पफुल लगा होगा और ज़रूर पसंद आया होगा। और अगर वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल पे न्यू है तो इसे सब्सक्राइब करिएगा।
कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
बताइएगा आज का वीडियो आपको कैसा लगा। वीडियो में यहाँ तक बने रहने के लिए, इसे फुल वॉच करने के लिए आपका लॉट्स ऑफ thank. कल फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। Good bye.